तो आज के इस वीडियो में दोस्तों आपको जानकारी देने वाला हूं इस प्रकार से Website कैसे बनाना है। दोस्तों ये जो है Theme क्या है कि Galaxy Theme है, ठीक है। तो इसी Theme के जरिए जो है हम Blogger पे Website बनाएंगे। स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा और पैसे कैसे कमाना है और आपको जो है अपने बैंक अकाउंट के अंदर में पैसे कैसे लेना है, वो सारा जानकारी जो है आपको देने वाला हूं इस वीडियो के अंदर में। इस वीडियो को देखने के बाद आपको जो है कोई और वीडियो देखने की कोई जरूरत नहीं है दोस्तों, एक ही वीडियो के अंदर में पूरा जानकारी मिल जाएगा। तो हो सकता है ये वीडियो थोड़ी लंबी हो, तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहना, क्योंकि ये जो है पूरा फुल Tutorial है। तो चलिए दोस्त, अब आपसे ज्यादा टाइम लेंगे नहीं, अब करते हैं शुरू। तो सबसे पहले आपको बता दूं दोस्त, इस वीडियो के अंदर में आपको तो पूरा जानकारी तो मिलेगा ही मिलेगा कि इस प्रकार से जो है Website कैसे बनाया जाएगा। लेकिन एक बात और आपको बता दूं दोस्त, जैसे कि यहाँ पे आप इस Website को देख रहे हो, अगर आपको Website क्रिएट करने में कोई दिक्कत होगी तो आप जो है मेरे से इस प्रकार का Website बाय कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये इस प्रकार से Website है, सेम इसी प्रकार से जो है Website आपको मिलेगा। तो इस प्रकार का Website जो है आप मेरे से खरीद सकते हो। पहले जो है आपको पूरा पैसा नहीं देना है, पहले जो है आपको 400-500 रुपये देना है, बाकी पैसे जो है Website लेने के बाद देना है। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्त, ये जो है बहुत ही ये जो है बहुत ही अच्छा Website है, फुल सेटिंग फुल कस्टमाइज है। तो चलिए दोस्त, अब मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे जो है इस प्रकार से Website कैसे बनाया जाएगा, सेम इसी प्रकार से। तो इस वीडियो को देखते रहना अंत तक दोस्तों। अगर ये जानकारी सही लगे तो कर देना इस वीडियो को Like. तो Website को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले करना क्या होता है, जैसे कि आपको बता दूं कि गूगल पे आपको जाना है, गूगल ओपन करना है। तो यहाँ पे जो है इस प्रकार का जो है मैं विंडो ओपन कर लिया हूँ। आप जो है गूगल को ओपन कर लेना और सर्च बार में आपको Search कर देना है Blogger, ठीक है, Blogger Search कर देना है, ठीक है, सिर्फ Blogger Search करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे लिख, चलिए मैं Search कर देता हूँ। लिखने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे जो है Blogger dot com create a unique beautiful blog easily, ठीक है, यहाँ पे लिख के आ रहा है। तो आपको करना क्या है कि इसी लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये क्रिएट हो चुका है। दोस्तों यहाँ पे जो है आपको जो Website क्रिएट करने की जो जानकारी दे रहा हूँ, बिना एक रुपये लगाए आप जो है Website को खुद से क्रिएट कर सकते हो। बाकी मेरे से जो Website लोगे तो कंप्लीट Website मिलेगा, लेकिन उसके बदले में आपको खरीदना पड़ेगा, ठीक है। तो आप जो है चार पाँच सौ रुपये दे के खरीद सकते हो, बाकी Website लेने के बाद जो है आप बाकी का पेमेंट करना। तो चलिए दोस्त, यहाँ पे जो है आप फ्री में वेबसाइट को क्रिएट कर सकते हो। यहाँ पे जो है आपको फ्री Theme मिलने वाला है, फ्री डोमेन मिलने वाला है, फ्री होस्टिंग मिलने वाला है। क्योंकि Blogger पे होता क्या है कि free domain, free theme, free hosting सब कुछ मिल जाता है। इसीलिए जो है आप यहाँ पे फ्री में वेबसाइट को क्रिएट कर सकते हो। वेबसाइट को क्रिएट करने के लिए जैसे कि Blogger डॉट कॉम हमने Search किया है, उसके बाद जो है यहाँ पे जो भी लिंक था उस पर हमने क्लिक किया तो इस प्रकार से पेज ओपन हुआ है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है कि क्रिएट योर ब्लॉग पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं क्रिएट योर ब्लॉग पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक होने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे आपसे जीमेल आईडी मांगेगा। तो अगर आपका जीमेल आईडी नहीं क्रिएट है तो YouTube पे जो है Search करके किसी भी वीडियो को देख सकते हो और आप जो है अपना जीमेल आईडी क्रिएट कर सकते हो। जीमेल आईडी क्रिएट होने के बाद या आपके पास पहले से है जीमेल आईडी तो अच्छी बात है। तो यहाँ पे आपको जो है अपना गूगल का जीमेल आईडी दे देना है, उसके बाद नेक्स्ट कर देना है और उसके बाद पासवर्ड मांगेगा तो पासवर्ड दे देना है। बाकी यहाँ पे जो है जीमेल आईडी पासवर्ड देने के बाद किस प्रकार से पेज ओपन होता है तो चलिए आगे मैं आपको बता देता हूँ। तो जीमेल आईडी पासवर्ड देने के बाद आपके सामने में इसी प्रकार से पेज ओपन होगा। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है पेज ओपन कर लेना। बाकी यहाँ पे एक और बात बता दूं, जिनका अकाउंट Blogger पे पहले से ही बना हुआ है तो उन्हें क्या करना पड़ेगा। बाकी अभी जो है नए भाई रुकिए एक सेकेंड, मैं अभी आपको भी बताता हूँ। तो यहाँ पे जिसका वेबसाइट जो है पहले से Blogger पे क्रिएट है या अकाउंट क्रिएट है तो यहाँ पे उसके लिए भी थोड़ा सा गाइड कर देता हूँ। तो यहाँ जो है सबसे पहले करेंगे कैंसिल। जैसे कि इसके अंदर में आप जो है बहुत सारे वेबसाइट बना सकते हो एक बार जो है अकाउंट क्रिएट करने के बाद। तो जिनका वेबसाइट पहले से क्रिएट है तो वो जो है यहाँ पे एरो पे क्लिक करेंगे अगर वो नया वेबसाइट फिर से बनाना चाहते हैं तो। यहाँ पे देख सकते हो कि मैं बहुत सारा वेबसाइट को क्रिएट कर रखा हूँ। तो यहाँ पे जो है जिसका अकाउंट पहले से Blogger पे क्रिएट है तो वो जो है यहाँ न्यू ब्लॉग पे क्लिक करेंगे। न्यू ब्लॉग पे क्लिक करने के बाद इसी प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। बाकी जो पहली बार Blogger के अंदर में जो है लॉगिन करेगा जीमेल पासवर्ड से तो उसके सामने में भी इसी प्रकार से पेज ओपन होगा। बाकी चलिए यहीं से जो है मेन बात शुरू होती है और यहाँ से जो भी वेबसाइट क्रिएट होता है तो यहीं से जो है शुरुआत होता है। तो नए भाई के लिए भी अब यहीं से वीडियो देखना पड़ेगा और जो पुराने हैं जिसका अकाउंट पहले से क्रिएट है तो वो भी जो है इस वीडियो को अब यहाँ से देखे, यहाँ से कट ना करे, क्योंकि यहाँ से जो है अब वेबसाइट जो है क्रिएट होना शुरू हो रहा है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने वेबसाइट का नाम देना है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है आप नाम जो दोगे तो किस प्रकार का वेबसाइट क्रिएट करना चाहते हो, शायरी website, news website, status website, job website, health website, fitness website, website बहुत प्रकार के होते हैं। तो वो जो है आप पहले सेलेक्ट कर लेना अपने माइंड में कि किस प्रकार से जो है आपको वेबसाइट क्रिएट करना है। तो मुझे जो है सबसे ज्यादा न्यूज वेबसाइट अच्छा लगता है, तो चलिए मैं यहाँ पे न्यूज लिख देता हूँ, ठीक है। न्यूज हमने लिख दिया, न्यूज टेक लिख देता हूँ, न्यूज टेक हमने लिख दिया, ठीक।
चलिए अब यहाँ पे जो है लिखने के बाद यहाँ नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको जो है ब्लॉग एड्रेस देना है, तो यहाँ पे भी जो है स्मॉल लेटर में आपको लिखना है न्यूज टेक। अब दोस्त यहाँ पे होता क्या है, जैसे कि sorry this blog address is not available जो है लिख के आ रहा है, तो इसका मतलब ये जो नाम है पहले से किसी और वेबसाइट के पास है, इसीलिए जो है यहाँ पे सेलेक्ट नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे जो है हमें करना क्या है कि अलग हट के नाम देना है। अब यहाँ पे एक बात आपको बता दूं कि दो वेबसाइट के पास सेम यूआरएल नहीं हो सकता है, इसीलिए ये जो यूआरएल है, ये जो नाम है पहले से किसी और वेबसाइट के पास होगा, इसीलिए यहाँ पे सेलेक्ट नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे जो है आपको कुछ अलग हटके नाम देना है। जैसे कि चलिए मैं यहाँ पे सेलेक्ट करने के लिए वन टू थ्री मैं लगा देता हूँ। यहाँ पे वन टू थ्री भी लगाने से नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे कुछ और भी आप लगा सकते हो। सबसे अलग हटके यूआरएल आपको बनाना है, ठीक है। यहाँ पे न्यूज टेक डे लिख देता हूँ, ठीक है, डे। यहाँ पे ये भी नहीं सेलेक्ट हो रहा है, तो चलो कोई बात नहीं, अब वन टू थ्री लगा देता हूँ, अब सेलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे जैसे कि कोई सा भी वेबसाइट आप बनाओगे तो सेम उसी प्रकार से जो है यूआरएल देना, और यहाँ पे आप जो है साफ सुथरा यूआरएल देना, क्योंकि यहाँ पे वन टू थ्री लगाओगे तो आपका जो यूआरएल है वो अच्छा दिखेगा नहीं। बाकी नहीं सेलेक्ट होता है तो आप दे सकते हो किसी भी प्रकार का यूआरएल, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए यहाँ पे ये जो है सेलेक्ट हो चुका है, अब यहाँ सेव पे क्लिक कर दूंगा। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये क्रिएट हो चुका है। अब चलिए दोस्त यहाँ पे देख लेते हैं एक बार कि यहाँ पे व्यू ब्लॉग पे क्लिक करके कि अब हमारा वेबसाइट कैसा दिख रहा है। तो देख सकते हो यहाँ पे कि इस प्रकार से दिख रहा है। अब हमने जो वेबसाइट का नाम दिया था तो ये यहाँ पे दिख रहा है नाम। उसके बाद यूआरएल जो आपको क्रिएट करने के लिए बोला हूँ तो यहाँ पे यूआरएल दिख रहा है। तो इसे एड्रेस भी बोला जाता है, यूआरएल भी बोला जाता है, लिंक भी बोला जाता है। तो इसीलिए जो है यहाँ पे जो होता है क्या कि वन टू थ्री नहीं लगाना है। अगर लगाते हो तो देख सकते हो कि कितना जो है बेकार यूआरएल लग रहा है। अगर हम इसको वन टू थ्री को हटा देते हैं तो देख सकते हो कितना यूआरएल अच्छा लग रहा है। इसीलिए जो है आप यूआरएल जो है सही से बनाना और नाम भी सही से देना। आप जिस प्रकार का वेबसाइट बनाओगे उस प्रकार का नाम देना, उस प्रकार से यूआरएल बनाना। बाकी ये तो सिंपल है, आपको मैंने बताया था कि किस प्रकार से वेबसाइट क्रिएट होगा। तो यहाँ पे इस प्रकार से वेबसाइट क्रिएट होगा, ठीक है। तो चलिए दोस्त यहाँ पे अब आपको बता देता हूँ, ठीक। तो यहाँ पे बस वीडियो को देखते रहना अंत तक, आपको जो है सभी प्रकार का जानकारी मिलेगा। तो देख सकते हो यहाँ पे कि ये है, इसके अंदर मैं अभी Theme में अपलोड करूंगा। Theme अपलोड करने से पहले यहाँ पे सबसे पहले हमें पोस्ट लिखना पड़ेगा, क्योंकि एक भी पोस्ट नहीं है। तो यहाँ न्यू पोस्ट पे क्लिक करेंगे।
न्यू पोस्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे होगा क्या दोस्त, सबसे पहले जो है आपको टाइटल देना है। यहाँ पे जो है टाइटल देना पड़ता है, फोटो देना पड़ता है, टेक्स्ट लिखना पड़ता है, इधर जो है लेबल देना पड़ता है। तो चलिए मैं यहाँ पे सबसे पहले टाइटल दे देता हूँ। तो टाइटल में जो है डेमो में लिख देता हूँ, क्योंकि डेमो पोस्ट में लिख रहा हूँ। उसके बाद जो है और भी पोस्ट लिखूंगा। उसके बाद जो है इसके अंदर में अगर फोटो अपलोड करना है, यहाँ पे आप देख सकते हो कि फोटो का आइकॉन है इंसर्ट इमेज का, इस पे आपको क्लिक कर देना है। आप जो है दोस्तों मोबाइल से, लैपटॉप से, पीसी से, किसी भी चीजों से Blogger Website को क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए दोस्त यहाँ पे जो है क्लिक करने के बाद अपलोड फॉर्म कंप्यूटर का ऑप्शन आ जाता है। तो इस पे हम जो है क्लिक करेंगे और जो भी हमारे गैलरी के अंदर में फोटो होगा उसको लेंगे। अब यहाँ जो है चूज फाइल पे क्लिक करेंगे। क्लिक होने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे आपको करना क्या है कि आप जो है फोटो बना के रख लेना। ये फोटो है मेरे पास और उसके बाद इस पे क्लिक करके मैं ओपन कर देता हूँ। ओपन करने के बाद होगा क्या कि यहाँ पे आ जाएगा। तो बहुत सिंपल है दोस्तों Website क्रिएट करना, बस ध्यान से इस वीडियो को देखो और नहीं होता है तो मेरा व्हाट्सअप कांटेक्ट है तो उस पर आप जो है कांटेक्ट कर सकते हो Website क्रिएट कराने के लिए। तो चलिए यहाँ पे जो है सेलेक्ट पे क्लिक करके यहाँ सेलेक्ट पे हमने क्लिक कर दिया। अब इसे आप चाहो तो लेफ्ट राइट सेंटर आप कर सकते हो। तो यहाँ पे जो है क्या है कि मैं लेफ्ट में कर देता हूँ या सेंटर में भी आप रख सकते हो, जैसे कि सेंटर हो गया। अब इधर क्या है कि इधर जो है राइट में कर देता हूँ, तो राइट में हो गया, ठीक है। ये जो हो गया सेंटर हो गया, ठीक। तो आप इस तरीके से कर सकते हो। बाकी जो है दोस्त यहाँ पे क्या है कि आप वो देख सकते हो कि यहाँ पे कुछ भी आप कर सकते हो, किसी भी प्रकार का सेटिंग कर सकते हो। अब यहाँ पे चलिए एंटर दो बार दबाना है और यहाँ पे भी लिख देता हूँ डेमो, ठीक है, डेमो आर्टिकल, ठीक है, आर्टिकल, ठीक है, हमने लिख दिया। अब यहाँ पे क्या है कि जैसे ये न्यूज से रिलेटेड Website है, ठीक है, यानी न्यूज से रिलेटेड ये पोस्ट है, तो आपको इधर जो है न्यूज लिखना है। यहाँ पे जो है न्यूज लिखना है, कॉमा लगा देना है, ये आपका लेबल बन जाएगा। बस इतना ही काम करना है। और इसके अंदर में जैसे एक आर्टिकल लिखा जाता है उसी प्रकार से एक अच्छा सा आर्टिकल लिखना, ताकि आपके जो पोस्ट को कोई देखे तो उसे फायदा हो, ठीक है, नॉलेज मिले, ज्ञान मिले और उनको जो है अच्छा लगे। तो टाइटल भी अच्छे से देना। बाकी मैं तो यहाँ पे समझ लो टाइटल बताऊं कि किस प्रकार से देना है, फोटो कैसे अपलोड करना है, यहाँ पे आर्टिकल कैसे लिखना है, लेवल कैसे देना है, तो इन सब चीजों के बारे में आपको बताया हूँ। बाकी चलिए दोस्त इसका जो है आप फोटो का साइज भी बढ़ा सकते हो, इस पे टिक करना है, क्लिक करना है, उसके बाद सेटिंग के आइकॉन पे क्लिक करना है। यहाँ जो है X large, large, original size सब कुछ आप कर सकते हो। यहाँ पे चलिए लार्ज पे मैं क्लिक कर देता हूँ और यहाँ अपडेट पे क्लिक कर देता हूँ। तो देख सकते हो कि यहाँ पे फोटो जो है बड़ा हो चुका है। अब जब फाइनल हो जाएगा ये पूरा तैयार, तो आपको करना क्या है कि यहाँ पब्लिश पे क्लिक कर देना है। पब्लिश पे क्लिक करने के बाद यहाँ कन्फर्म पे क्लिक कर देना है। कन्फर्म पे क्लिक करने के बाद जब भी आपके Website पे यहाँ बता देता हूँ आपको, यहाँ पर जब भी कोई आएगा, चाहे गूगल के सर्च इंजन से आए या Facebook से आए या Twitter से आए या कहीं से भी आए, तो यहाँ पे दिखेगा। चलिए मैं रिफ्रेश करके आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे क्या है कि एक पोस्ट जो है यहाँ पे आपको दिखेगा, ठीक है, देख सकते हो यहाँ पे जो है एक पोस्ट दिख रहा है। तो अभी जो है इसके अंदर में एक ही पोस्ट है, इसके अंदर में और भी पोस्ट जो है मैं लिख लेता हूँ, ठीक है, दस बारह जो भी है, आठ नौ दस, वो मैं लिख लेता हूँ, उसके बाद आगे आपको बताता हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि दस पोस्ट जो है लिखा चुका है, ठीक है, तो दस पोस्ट यहाँ पे देख सकते हो। बाकी चलिए एक जो है नीचे ये वाला पोस्ट है, एक ऊपर है, तो ये डबल है, तो यहाँ पे करूंगा क्या कि डिलीट के आइकॉन पे क्लिक करूंगा और यहाँ ट्रस्ट पोस्ट पे क्लिक करूंगा, एक को मैं डिलीट कर दूंगा। डिलीट करने के बाद जो है यहाँ पे अब एक ही बचा है। चलिए मैं इसको ओपन करके आपको बताता हूँ कि किस प्रकार से पोस्ट लिखा हुआ है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये ओपन हो चुका है। तो आपको जो है अच्छे से टाइटल देना है, ठीक है, अच्छे से फोटो अपलोड करना है। फोटो अपलोड करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कि किस प्रकार से कितना टेक्स्ट लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसी प्रकार से आपको अच्छे से आर्टिकल लिखना है ताकि आपके Website पे अच्छे से Traffic आए, व्यूज आए। अब चलिए यहाँ पे जैसे ये लेवल है, तो न्यूज से रिलेटेड अगर आप पोस्ट लिख रहे हो तो तो यहाँ पे है क्या कि जैसे कि न्यूज से रिलेटेड बहुत प्रकार का लेवल होता है, जैसे news, today news, India, weekly news, इस प्रकार से जो है छोटे छोटे लेवल यहाँ पे तीन चार दे सकते हो और कॉमा लगा सकते हो। उसके बाद जो है यहाँ पे ऊपर कर देना है। अगर दोस्त यहाँ पे जैसे कि ये अभी अपडेट लिख के आ रहा है, अगर नया पोस्ट लिखोगे तो पब्लिश का ऑप्शन आएगा, या नहीं तो पुराने पोस्ट को ओपन करोगे, इसके अंदर में कुछ चेंजिंग करना चाहते हो बाद में तो चेंजिंग कर भी सकते हो, और चेंजिंग करके यहाँ पे जो है अपडेट कर देना, तो होगा क्या कि चेंज हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे मुझे करना क्या है कि जो भी आपको बताना था बता दिया है पोस्ट से रिलेटेड। अब इसे कर देते हैं बैक। बैक करने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे है क्या, जैसे कि ये जो है इस प्रकार से दिख रहा है, तो यहाँ पे जो है अभी और क्या है कि Theme लगाएंगे, अभी जो है Theme को लगाएंगे, ठीक है, इसके अंदर में अभी Theme लगेगा। यहाँ पे तो पोस्ट तो लिखा चुका है, लेकिन अब जो है Theme लगाएंगे क्योंकि ये Theme जो है अच्छा लग नहीं रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बता दिया हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो कि इस प्रकार से सेम Website बनेगा, ठीक है, अच्छा है बहुत। तो चलिए अब बैक हो जाते हैं, और जैसे कि Theme अगर ये वाला डाउनलोड करना है आपको तो नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, ठीक है, Galaxy Blogger template free download का लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप जो इस टेम्पलेट को डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे जो है डाउनलोड कैसे होगा, जैसे कि नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो इसी प्रकार से जो है आपके सामने में पेज ओपन होगा, ठीक है। और यहाँ पे ज्यादा नहीं सात सेकेंड चलेगा, और यहाँ पे सात सेकेंड इसलिए मैं दे रखा हूँ दोस्त क्योंकि यहाँ पे जो है वर्डप्रेस Full Course है, Blogger Full Course है, ताकि लोगों को जानकारी के लिए दिया हूँ, ताकि सात सेकेंड जो है यहाँ पे रुक के देख सके। बाकी यहाँ पे जो है सात सेकेंड पूरा होने के बाद यहाँ पे जो है जनरेट लिंक का ऑप्शन आ जाता है, तो इस पे आपको क्लिक करना है और नीचे जो है प्लीज वेट का ऑप्शन आ जाता है। अब यहाँ जो है डाउनलोड करना है, ठीक है, लिंक डाउनलोड, तो इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे होगा क्या कि इस प्रकार से पेज आएगा। तो ऊपर में देख सकते हो कि डाउनलोड हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे डाउनलोड हो भी गया है। अब मैं करूंगा क्या कि इसको कर दूंगा बैक और सीधा जाऊंगा फाइल में। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि Galaxy टेम्पलेट फ्री वर्जन तो डाउनलोड हो चुका है। लेकिन चलिए एक चीज और आपको बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ तो जैसे कि हमने अभी टेम्पलेट को डाउनलोड किया है, अगर दोस्त आप फुल फ्यूचर लेना चाहते हो, ठीक है, फुल फ्यूचर, तो आपको करना क्या है, देखो यहाँ पे जो है आपको बता देता हूँ, जैसे कि फुल फ्यूचर अगर आप लेना चाहते हो तो आपको जो है ये Theme बाय करना पड़ेगा, लेकिन आपको बाय करना नहीं है, बिल्कुल एक रुपये भी आपको लगाना नहीं है, ठीक है। अगर आप Free में बनाना चाहते हो तो यहाँ पे देख सकते हो कि नौ पॉइंट पंचानवे ये नौ पॉइंट पंचानवे है, यानी दस डॉलर के आसपास का है। मतलब ये जो Theme है साढ़े आठ सौ रुपये का Theme है, ठीक है। अगर आप जैसे कि फुल फ्यूचर अगर देखना चाहते हो, ठीक है, तो आपको बाय करना पड़ेगा, नहीं तो हो सकता है आपको जो है कम फ्यूचर मिलेगा। तो हमने Free में जो डाउनलोड किया है तो वहां पे क्या है कि कम फ्यूचर मिलेगा, लेकिन इसके अंदर में जितना भी फ्यूचर है वो आप बाय करने के बाद ले सकते हो। लेकिन चलिए दोस्त, फ्री का भी Theme बहुत ही अच्छा होता है, Free में भी आप जो है Website को अच्छे से क्रिएट कर सकते हो और अभी जो है आपको मैं क्रिएट करके बताऊंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं Theme को डाउनलोड कर लिया हूँ और फ्री Theme पे ही Website को क्रिएट करेंगे, वो भी बहुत अच्छा रहता है। बाकी अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हो तो Website एक कंप्लीट लो, ठीक है। स्क्रीन पे जो है व्हाट्सअप नंबर शो हो रहा होगा। बाकी चलिए यहाँ पे करेंगे क्या कि यहाँ पे टिक करेंगे, यानी क्लिक करेंगे एक बार, उसके बाद यहाँ एक्सट्रैक्ट ऑल का ऑप्शन आ जाता है। आप जो है इसे एक्सट्रैक्ट कर सकते हो, ठीक है, और एक्सट्रैक्ट करना जरूरी है। एक्सट्रैक्ट जो है आप मोबाइल से भी कर सकते हो। अगर आपको नहीं पता है तो आप YouTube पे Search कर सकते हो कि मोबाइल से जिप फाइल को एक्सट्रैक्ट कैसे किया जाता है, तो आपको पता चल जाएगा। बाकी चलिए मैं यहाँ लैपटॉप से क्रिएट कर रहा हूँ, तो यहाँ पे क्लिक हमने किया, उसके बाद यहाँ एक्सट्रैक्ट ऑल पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे इस प्रकार से पेज आ जाएगा। अब यहाँ फाइनल एक्सट्रैक्ट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। एक्सट्रैक्ट होने के बाद अभी आगे आपको बताता हूँ कि करना क्या है। तो जैसे कि चलिए दोस्त ये जो है एक्सट्रैक्ट वैसे हो चुका है, इधर जो है फोल्डर बन के आ चुका है, ठीक है। इसे होने दो, चलो बैक कर देता हूँ। तो यहाँ पे जो है ये पेज ओपन हो चुका है, तो इसे करेंगे बैक। बैक करने के बाद इधर जो है Galaxy जिप फाइल है, अब इधर जो है Galaxy फोल्डर है, तो फोल्डर बन के आ जाएगा एक्सट्रैक्ट होने के बाद। तो इधर फोल्डर पे दो बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसके अंदर में क्या है कि Galaxy टेम्पलेट फ्री वर्जन ये है दोस्त, इस ये जो है दोस्त एक्सएमएल फाइल है। तो अब करना क्या होगा कि यहाँ पे जो है, चलिए यहाँ से अपलोड तो नहीं होगा Blogger पे, इसे बैक करने के बाद जो है Blogger के डैशबोर्ड पे जाएंगे और Theme को जो है अपलोड करेंगे। तो Theme अपलोड करने के लिए यहाँ Theme पे क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे क्या है कि एरो पे क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ री स्टोर पे क्लिक करेंगे। री स्टोर पे क्लिक करने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे होगा क्या कि अपलोड का ऑप्शन आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि अपलोड का ऑप्शन आ चुका है, इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब जो है जिप फाइल नहीं दिखेगा क्योंकि एक्सट्रैक्ट हो चुका है। अब यहाँ पे फोल्डर दिखेगा, तो फोल्डर पे दो बार क्लिक करना है। उसके बाद Galaxy टेम्पलेट फ्री वर्जन लिखा हुआ है तो इस पे एक बार क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ जो है ओपन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे रीस्टोरिंग Theme हो रहा है, तो यहाँ पे जो है कट खुट मत करना है, रीस्टोरिंग Theme होने देना अच्छे से। यहाँ पे दो चार सेकेंड लगता है, तो यहाँ पे रीस्टोरेड हो चुका है। अब चलिए दोस्त Website को देख लेते हैं कि किस प्रकार का हमारा Website दिखता है। तो यहाँ व्यू ब्लॉग पे क्लिक करेंगे। तो क्लिक होने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे जो है क्या है कि सेम इसी प्रकार से दिख रहा है, यानी जिस प्रकार से आपको बताया हूँ उसी प्रकार से यहाँ पे Website दिख रहा है, ठीक है। तो चलिए दोस्त यहाँ पे अब मैं आपको बता देता हूँ कि आगे करना क्या है। तो यहाँ पे आगे करने के लिए क्या करना है, जैसे कि यहाँ पे अब आपको बता दूं कि यहाँ पे जो है अब इससे पैसे कमाना है। Website तो क्रिएट हो चुका है, लेकिन अब जो है इससे पैसे कमाना है। तो पैसे कमाने के लिए जो है करना क्या पड़ेगा कि एक Website को इसके साथ लिंक करना पड़ेगा। जैसे कि YouTube पे होता है ना, गूगल एडसेंस को लिंक किया जाता है तब जाके अर्निंग होती है। तो इसके साथ एक Website को लिंक करना पड़ेगा, तो उसी का जो है ऐड यहाँ पे दिखेगा। उसके बाद जो है जो भी अर्निंग होगी तो उसी Website पे आपका दिखेगा। तो चलिए मैं सबसे पहले उसके बारे में आपको बता देता हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसका नाम जो है एड्सटेरा है, ठीक है दोस्त। इसके अंदर में जैसी Website ऐड करोगे वैसी आपको जो है इंस्टेंट Apprpval मिल जाएगा। फिर Apprpval मिलते ही अपने Website पे इसका ऐड लगा सकते हो। यानी जैसे कि गूगल एडसेंस का जो ऐड होता है लगाते हो तो गूगल एडसेंस का Apprpval लेने में टाइम लगता है, लेकिन इसका Apprpval जो है इंस्टेंट मिलता है। यानी Website क्रिएट करते ही, Website ऐड करते ही यहाँ पे तुरंत के तुरंत Apprpval मिल जाएगा। बाकी दोस्त यहाँ पे जो है क्या है कि मेरा Website पहले ही से ऐड है, तो यहाँ पे मैं करूंगा क्या कि यहाँ पे किसी एक Website का जो है ऐड कोड मैं लेके और जो Website हमने क्रिएट किया है उस पे पेस्ट करूंगा तो ऐड चलना शुरू हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जो है सबसे पहला Website जो है एक ना एक ऐड करना पड़ेगा। अगर एक Website को ऐड कर लेते हो तो आप जो है दस Website पे ऐड को लगा सकते हो बिना यहाँ पे ऐड किए किसी Website को। तो यहाँ पे सबसे पहला Website, लेकिन ऐड आपको जरूर करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे क्या है दोस्त कि यहाँ पे जो है मैं ऐड जो लगाऊंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इस Website का ऐड लगाऊंगा ये, और यहाँ पे जो है मैं पहले से ही क्या है कि ऐड कर रखा हूँ, तो यहाँ से कोड उठा के वहां पे लगाऊंगा तो ऐड दिखेगा। लेकिन इसमें जो है एक ना एक Website पहले ऐड होना चाहिए। अगर आप पहला Website इसके अंदर में ऐड करना चाहते हो तो चलिए आपको बता देता हूँ कि करना क्या होगा।
तो जैसे कि दोस्त आप देख सकते हो कि इस पेज पे मैं आ चुका हूँ और इस पेज का नाम है free online blogger full course create blog website. तो यहीं पे जो है आप एड्स टेरा के अंदर में जो है वेबसाइट ऐड कर सकते हो। सबसे नीचे आपको आना है, अगर इस पेज का लिंक जो है देखना है तो नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इस पेज का लिंक मिल जाएगा। उस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो डायरेक्ट इस पे आ जाओगे। ये थोड़ा लंबा पेज है तो लोड होने में दो चार सेकंड लगेगा, तो रुक जाना, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो एड्स टेरा पर अकाउंट कैसे बनाए। एड्स टेरा पे अकाउंट बनाओगे तो उसके अंदर में वेबसाइट कैसे ऐड करना है वो सारा जानकारी मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए दोस्त, यहाँ पे वीडियो को देख लेना स्टेप बाय स्टेप, इसके अंदर में जानकारी मिल जाएगा कि आपको एड्स टेरा अकाउंट जो है कैसे क्रिएट करना है, उसमें पहला वेबसाइट ऐड कैसे करना है। अगर लिंक की बात करें तो यहाँ पे जो है वीडियो डिस्क्रिप्शन है इसका, तो यहाँ पे जो है आपको लिंक मिल जाएगा। तो इस पे क्लिक करके आप जो है ज्वाइन कर सकते हो एड्स टेरा को। पहले इस वीडियो को देख लेना। बाकी यहाँ पे जो है बहुत सारी जानकारी है जो कि मिल जाता है, ठीक है। बाकी मेरा खुद का अर्निंग प्रूफ देखना चाहते हो दोस्त तो इसी Full Course के अंदर में दिखेगा कि मैं खुद जो है वेबसाइट से अर्निंग कितना करता हूँ। तो यहाँ पे जैसे कि लिखा हुआ है पर मंथ एक लाख रुपए, तो सच में जो है इतना जो है पर मंथ का हिसाब जो है यहाँ पे मिलेगा, ठीक है, कि एक एक महीने के अंदर में कितना अर्निंग होता है तो इसके अंदर में मिलेगा। तो नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस Full Course का लिंक है, Blogger Full Course का, तो नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके उस लिंक को चेक कर सकते हो। और जो हमने Galaxy Theme को जो डाउनलोड किया है तो उसका भी लिंक आपको नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही मिलेगा। बाकी चलिए दोस्त यहाँ पे अब आगे बता देता हूँ आपको, ठीक है, कि करना क्या है। जैसे कि यहाँ पे आपने तो देख लिया कि एड्सटेरा को कैसे ज्वाइन करना है। अब यहाँ पे एड्सटेरा से हम जो है कोड को जो उठाएंगे तो यहाँ पे उससे पहले आपको बता दूं, देखो दोस्त यहाँ पे जो है एड्सटेरा के अंदर में भी अर्निंग हो रही है। यहाँ पे जो है नौ डॉलर से ऊपर है, मतलब मेरा साढ़े आठ सौ रुपये के आसपास यहाँ पे क्या है कि अर्निंग हो चुकी है। अब यहाँ से जो भी अर्निंग होती है तो बैंक अकाउंट के अंदर में जो जाता है तो क्या होता है कि वो इंडियन रुपीज में जाता है। कैसे जाता है वो सारा जानकारी आपको देने वाला हूँ पूरा स्टेप बाय स्टेप। लेकिन सबसे पहले वेबसाइट पे ऐड को लगा लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने वेबसाइट को ऐड भी नहीं किया और यहाँ पे क्या है कि किसी और वेबसाइट का जो है मैं ऐड यहाँ से लूंगा, ठीक है, ऐड कोड। तो यहाँ पे क्या है कि एरो पे हमने क्लिक किया तो ये वाला आ गया। तो यहाँ पे सबसे पहले हम करेंगे क्या कि यहाँ पे आप जो है किसी भी प्रकार का किसी भी ऐड को लगा सकते हो, तुरंत के तुरंत ऐड दिखेगा। तो यहाँ पे नेटिव बैनर ऐड को ले लेते हैं, ठीक है, नेटिव बैनर ऐड को यहाँ पे गेट कोड पे क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या है कि एक दिख रहा है, तो अगर आप चाहते हो कि दो दिखाना तो यहाँ पे दो को सेलेक्ट करना है। यहाँ पे उसी प्रकार से बहुत सारा ऑप्शन है, दो बाई दो तो चार दिखेगा, तो इस तरीके से दिखेगा। तो यहाँ पे क्या है कि मैं दो को ही सेलेक्ट करूंगा और उसके बाद यहाँ सेव कर दूंगा। सेव करने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे जो है कॉपी कोड पे क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद जो है अब क्या है कि यहाँ से जो है Blogger पे जाएंगे, ठीक है, Blogger पे। तो यहाँ पे Blogger पे जाएंगे और कोड को लगाने के लिए सबसे पहले हमें लेआउट पे क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है।
लेआउट पे क्लिक करने के बाद जो है दोस्त सबसे नीचे आपको आना है, ठीक है, यहाँ पे। और आपको बता दूं यहाँ पे करना क्या है, जैसे कि इस कोड को जो है मैं साइड बार में लगाऊंगा, तो लगाने के लिए कोड को यहाँ पे जो ऐड ए गैजेट पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो H T M L Java script पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ कंटेंट के अंदर में आपको पेस्ट कर देना है, ठीक है। ध्यान रहे एक चीज कि यहाँ पे जो है ऑन रहना चाहिए, यहाँ टाइटल में कुछ लिखो या ना लिखो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। बाकी यहाँ कंटेंट के अंदर में जो है हम कोड को पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद यहाँ जो है सेव पे क्लिक कर देंगे। सेव पे क्लिक करने के बाद जो है दोस्त एक और ऐड है जो कि उसको भी लगाना है, तो यहाँ पे जो है एड्स टेरा पे जाएंगे, ठीक है। अभी जो है पेमेंट से रिलेटेड मैं आपको जानकारी दूंगा कि किस किस प्रकार से यहाँ से पेमेंट ले सकते हो और कितने डॉलर होने के बाद पेमेंट ले सकते हो। तो यहाँ जो है इस कोड को हमने लगा दिया, इसे क्लोज करेंगे। क्लोज करने के बाद जो है दोस्त इसके अंदर में आप किसी भी प्रकार का ऐड लगा सकते हो, लेकिन यहाँ पे सभी ऐड को जो है आप लेआउट से लगा सकते हो। लेकिन इसके अंदर में एक ऐसा ऐड है सोशल बार, जो कि वो जो है H T M L coding के जरिए लगाना पड़ता है, तो इसके बारे में आपको बता देता हूँ, ठीक है। मेन यही कोड है जो कि प्रॉब्लम हो जाएगा आपको लगाने में, तो सोशल बार इसका नाम है। तो यहाँ पे चलिए सोशल बार पे मैं क्या करता हूँ, कोड पे क्लिक करता हूँ। इसे जो है बॉडी टैग के अंदर में लगाना होता है, ठीक है, लेआउट के अंदर से नहीं लगेगा। तो यहाँ पे कॉपी करते हैं। कॉपी करने के बाद जो है दोस्त चलते हैं वेबसाइट पे, ठीक है। अब लेआउट के अंदर में आप किसी भी कोड को वहां से लगा सकते हो, बहुत सारे कोड मिलता है वहां से, ठीक है। 328, 90 इस प्रकार से बहुत प्रकार का कोड मिलता है। तो उसको आप जो है लेआउट में कहीं कहीं पे भी आप लगा सकते हो, जहां जहां पे जगह इधर भी लगा सकते हो, ठीक है। ऐड ए गैजेट पे क्लिक करके फुटर में लगा सकते हो, ठीक है, कहीं पे भी आप लगा सकते हो। बाकी चलिए इसको जो है सोशल बार को यहाँ Theme पे क्लिक करने के बाद ही लगेगा। उसके बाद Theme पे हमने क्लिक कर दिया, यहाँ एरो पे क्लिक करेंगे। एरो पे क्लिक करने के बाद एरो पे क्लिक करने के बाद यहाँ एडिट एच टी एम एल पे क्लिक करेंगे। एडिट एच टी एम एल पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे क्या है कि नीचे की ओर आएंगे, सबसे नीचे, सबसे नीचे आपको आना है। और यहाँ पे क्या है कि बॉडी दिख रहा है, ठीक है, इसे ही बॉडी टैग बोला जाता है। यहाँ पे जो है क्लिक करना है, एंटर दबा के नीचे आना है। उसके बाद इसी जगह पे पेस्ट कर देना है। देख सकते हो कि पेस्ट हो चुका, तो देख सकते हो कि यहाँ पे पेस्ट हो चुका है। अब इसे जो है सेव जरूर करना है, ठीक है। तो सेव हमने कर दिया है। सेव करने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे जो है रुक जाना, ठीक है, प्रोसेसिंग चल रहा है, यहाँ पे 2-4 सेकेंड लगता है, अपडेट सक्सेसफुल हो जाता है, ठीक है। उसके बाद बैक कर देना। बैक करने के बाद यहाँ जो है पोस्ट पे क्लिक कर देना। पोस्ट पे क्लिक करने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे अब चलिए ऐड दिखता है कि नहीं दिखता है, तो यहाँ जो है व्यू ब्लॉग पे क्लिक करेंगे। व्यू ब्लॉग पे क्लिक करने के बाद।
तो जैसे कि यहाँ पे व्यू ब्लॉग पे हमने क्लिक किया तो यहाँ जो है पेज हो रहा है अभी लोड। तो लोड होते ही यहाँ पे देख सकते हो दोस्त कि ये जो है साइड बार में हमने ऐड को लगाया था तो वो दिख रहा है। अब ये जो है सोशल बार ऐड है, ठीक है, तो इसको कट भी कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे साइड बार में देख सकते हो कि दो ऐड को हमने लगाया था, यहाँ पे एक चल रहा है, एक यहाँ पे चल रहा है। ये सब ऐड जो है दोस्त बहुत ही हाई क्वालिटी का ऐड होता है, तो आप जो है कहीं कहीं पे भी लगा सकते हो, फूटर में, हेडर में, कहीं पे भी देख सकते हो कि ऐड जो है चलना शुरू हो चुका है। वैसे मैंने यहाँ पे दो ऐड लगाया है तो दो ही ऐड जो है बहुत ही होता है, तो यहाँ पे आपको बता दिया हूँ, ठीक है। तो चलिए मैं किसी एक पोस्ट को अब मैं ओपन कर लेता हूँ, उसके बाद आगे आपको बताता हूँ। तो एक पोस्ट को हमने ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद जो है आप देख सकते हो कि इधर भी ऐड चल रहा है, बाकी आप देख सकते हो कि इधर भी ऐड चल रहा है, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है दोस्त। तो चलिए दोस्त यहाँ पे आपने इतना समझ गया, यानी वेबसाइट भी क्रिएट हो चुका है और यहाँ पे ऐड भी चल रहा है। अब इसके अंदर में कुछ चेंजिंग करना होता है, जैसे कि चेंजिंग क्या करना होता है वो अभी आपको बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे लोगो चेंज करना है या फुट यहाँ पे लोगो या यहाँ पे जो है मेनू चेंज करना है, ये सब चेंज करना है, या इसके अंदर में सोशल प्लगइन के अंदर में आपको जो है बटन लगाना है, ठीक है, ये सब जो है चेंजिंग करना पड़ता है। उसके बाद इसके अंदर में जो भी चीज बेफालतू है, जैसे ये बेफालतू का है, ये बेफालतू का है, इसको हटाना है, ठीक है, तो आप जो है कैसे हटा सकते हो। उसके बाद जो है दोस्त नीचे की ओर आएंगे तो यहाँ पे जो है अबाउट के अंदर में क्या-क्या चीज लिखना है, इधर फोटो कैसे चेंज करना है, फुटर कॉपीराइट कैसे चेंज करना है, ठीक है, ये प्राइवेसी पॉलिसी का पेज सब जनरेट करके इसके अंदर में ऐड कैसे करना है। तो आप जो है वैसे ये अर्निंग करने लायक हो चुका है। बाकी आप जो है अलग से कुछ करना चाहते हो इसके अंदर में चेंजिंग, तो वो जो है आपको बता देता हूँ। तो देखो एक वेबसाइट को क्रिएट करने के लिए यहाँ पे करना क्या पड़ता है कि 16 स्टेप को पूरा करना पड़ता है। तो यहाँ पे जो है आप 16 स्टेप पूरा कर सकते हो, जैसे कि यूनिक वेबसाइट क्रिएट करना और यहाँ पे डोमेन रजिस्टर एंड सेटअप करना, यूनिक पोस्ट लिखना, website theme upload and customize all website setting, privacy policy, contact us, about us, generate and submit, footer credit change, follow button and subscribe button website पे ऐड करना, website all SEO setting, Google search console के अंदर में अपने वेबसाइट को ऐड करना। ऐड करते हो तो आपको गूगल एडसेंस का भी Apprpval मिलेगा, ठीक है। गूगल एडसेंस से जो है ना दोस्त बहुत ही ज्यादा अर्निंग होती है। बाकी वेबसाइट ऑनरशिप वेरीफाई करना, उसके बाद गूगल एनालिटिक्स को यहाँ पे ऐड करना, उसके बाद न्यू एडसेंस अकाउंट क्रिएट करना, उसके बाद उसमें वेबसाइट को ऐड करना, उसके बाद फास्ट AdSense Apprpval टिप्स, तो उसके बाद website monetize and earn money, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि 15 स्टेप पूरा कर लेते हो तो 16 स्टेप में आप अर्निंग करने लायक बन जाते हो। वैसे जो है दोस्त आपको एड्स टेरा का ऐड लगा के आपको बताया है, लेकिन यहाँ पे जो है गूगल एडसेंस का आप Apprpval ले लेते हो तो होता क्या है कि एड्स टेरा से भी ज्यादा अर्निंग होती है, 2 गुना 3 गुना ज्यादा अर्निंग होती है गूगल एडसेंस से।
ठीक है। बाकी जो है अगर आपको जल्दीबाजी में अर्निंग करना है तो एड्स टेरा मैं आपको बता दिया हूँ, ऐड भी लगा के आपको बता दिया हूँ। बाकी उससे पेमेंट कैसे लेना है वो सब मैं आपको बताऊंगा। बाकी यहाँ पे एक आपको एक अलग से जानकारी मिल जाता है, जैसे आपके पास मोबाइल है तो mobile Blogger Full Course है पार्ट वन, ठीक है, ये जो है पार्ट टू है। अगर आपके पास लैपटॉप है तो यहाँ पे जो है लैपटॉप Blogger Full Course है पार्ट वन, ठीक है, उसके बाद जो है पार्ट टू है, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी है दोस्त यहाँ पे आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे जो है मेरा व्हाट्सअप कांटेक्ट भी मिल जाता है, यहाँ पे देख सकते हो। बाकी अब मैं आपको बता दूं दोस्त, जैसे कि गूगल एडसेंस के साथ अगर आपको काम करना है तो फिर जो है दोस्त आपको बता दूं कि ये जो Website है फुल कस्टमाइज है। इसका आप देख सकते हो फुटर क्रेडिट सब कुछ चेंज है, यहाँ पे ये सब कुछ चेंज है, यहाँ पे जितने भी कुछ है full customize full setting website है, ये मेनू सब कुछ चेंज है। इसके अंदर में जैसा पोस्ट लिखोगे वैसा Website आपका बन जाएगा, ठीक है। बाकी अलग से आप बोलोगे इसके अंदर में कुछ कस्टमाइज करने के लिए तो कस्टमाइज भी कर दूंगा। अगर ये Website आप लेते हो तो इस पे आपको जल्दी से गूगल एडसेंस का भी Apprpval मिल जाएगा, ठीक। बाकी जो है दोस्तों पहले आपको जो है पूरा पैसा जो है पे नहीं करना है, पहले जो है जो भी आपके मन में होगा 400 500 वो देना है और उसके बाद आपको अपना Website लेना है। फिर Website लेने के बाद बाकी का जो भी पेमेंट होगा वो मुझे आपको कर देना है, ठीक है। बाकी चलिए दोस्त यहाँ पे जो है पूरा फुल सेटअप करके मिलेगा Website, इसके अंदर में ऐड भी लगा के मिलेगा एड्स टेरा का। बाकी गूगल एडसेंस का Apprpval लेने में तो टाइम लगता है, अगर गूगल एडसेंस का भी Apprpval लेना चाहते हो तो वो भी जो है Apprpval दिलाया जाएगा आपको, ठीक है। तो चलिए दोस्त यहाँ पे जो है आपको बता दिया हूँ। अब चलिए एड्स टेरा पे चलते हैं, ठीक है। एड्स टेरा पे तो जैसे कि ये एड्स टेरा है इसको क्लोज कर देते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर में सबसे पहला Website ऐड कैसे करना है तो Full Course को नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके देख लेना है आपको। बाकी टेम्पलेट कैसे डाउनलोड करना है तो नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही आपको जो है टेम्पलेट का लिंक मिलेगा Theme का, जो हमने Website पे लगाया है। तो दोनों कुछ फ्री है, टेम्पलेट भी फ्री है और यहाँ पे Website भी क्रिएट करना फ्री है और यहाँ पे जो भी चीज़ है मैंने आपको Free में ही सब कुछ बताया, ठीक है। एक भी रुपया यहाँ पे नहीं लगा है। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो बिना एक रुपये लगाए अगर यहाँ पे अर्निंग किया जा सकता है तो यहाँ पे दिक्कत वाली क्या बात है। जैसे एफिलिएट मार्केटिंग करते हो तो आपको सेल करना पड़ता है, अगर आप रेफर एंड करते हो तो किसी को ज्वाइन करवाना पड़ता है, ठीक है। बहुत कुछ ऐसी है अर्निंग करने के लिए जो कि उसके सामने में जो है ना दोस्त, ये सबसे अच्छा है ब्लॉगिंग, क्योंकि ब्लॉगिंग के सामने में ब्लॉगिंग से बढ़ के कुछ भी नहीं है, ब्लॉगिंग से बढ़ के कुछ भी नहीं है। ना आपको किसी को ज्वाइन करवाना है ना सेल करवाना है, सिर्फ ओनली पोस्ट लिखना है और आपको जो है अपने Facebook पे शेयर करना है, लोग उस पे आएगा, खुद ही अर्निंग होगी, ना कोई ज्वाइन करेगा और ना कोई यहाँ पे बाय करेगा। तो इससे अच्छा अर्निंग करने की क्या तरीका है। तो यहाँ पे सब कुछ आपको बता दिया हूँ, बाकी पेमेंट से रिलेटेड आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे देखो पेमेंट का ऑप्शन है, पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करके आप जो है यहाँ पे आप अपना बे मनी, पायोनीर, यहाँ पे वायर ट्रांसफर कुछ भी लिंक कर सकते हो। अब यहाँ पे जो है पेटीएम पे फोन नहीं मिलेगा। पेटीएम पे फोन इसलिए नहीं मिलेगा क्योंकि पेटीएम जो है या पे फोन जो है यूएस डॉलर को जो है इंडियन रुपीज में चेंज नहीं कर सकता है। तो यहाँ पे जो है पेपल इंडियन रुपीज में चेंज कर सकता है यूएस डॉलर को, वेब मनी, पायोनीर जो भी है इस प्रकार का पेमेंट मेथड वो जो है चेंज कर सकता है। तो सबसे अच्छा रहेगा दोस्तों वेब मनी, क्योंकि वेब मनी को ही यहाँ पे लिंक करना। वेब मनी से होता क्या है कि जैसी आप पाँच डॉलर इसके अंदर में अर्निंग कर लेते हो तो वैसे ही जो है आप पैसे निकाल सकते हो, ठीक है। लेकिन दोस्त सबसे पहले आप जो है पाँच डॉलर अर्निंग करो, अगर आपको निकालने में कोई प्रॉब्लम होगा तो कमेंट करना, उसके ऊपर जो है मैं वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। जब मैं ये पेमेंट निकालूंगा तो इसके ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा, उसके बाद उस वीडियो को देख लेना, फिर आप जो है अपना पैसा निकाल लेना। बाकी अभी तक मैं इसको इसलिए यहाँ पे मैं इसको इसलिए रखा हूँ दोस्तों ताकि आपको जो है विश्वास हो जाए कि यहाँ से जो है एड्स टेरा से अर्निंग होती है, ठीक है। तो आपको जो है कंप्लीट जानकारी दे दिया हूँ दोस्तों। अब मैं आपको क्या बताऊं, अगर आपको Website लेना है तो Website भी ले सकते हो दोस्तों, ठीक है। इस प्रकार से पूरा कंप्लीट Website मिलेगा, स्क्रीन पे मेरा व्हाट्सअप नंबर शो हो रहा होगा, ठीक है। तो चलिए दोस्त, यहाँ पे जो है जो भी था जानकारी मैं आपको बता दिया हूँ कि Website को कैसे क्रिएट करना है और Theme कहाँ से डाउनलोड करना है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन से। और यहाँ पे आपको बता दूं कि अगर आप जैसे कि Full Course देखना चाहते हो तो उसका भी लिंक मिलेगा। Full Course को देख के आप जो है अपने Website को जैसा मर्जी वैसा कस्टमाइज कर सकते हो। अगर मैं यहाँ पे पूरे जानकारी अगर देने लगूंगा दोस्त, ठीक है, इसको पूरा कस्टमाइज करने के लिए बैठ जाऊंगा तो होगा क्या कि ये वीडियो जो है कम से कम आठ घंटे की हो जाएगी। तो इसीलिए मैं बता रहा हूँ दोस्त कि आप जो है थोड़ा थोड़ा टाइम निकाल के Full Course को देख लेना तो अच्छा रहेगा, ठीक है। एक बार में वैसे भी आप लोगों को समझ में नहीं आएगा, ठीक है, तो कंफ्यूज हो जाओगे। इसीलिए जो है इतना मैं आपको बता दिया हूँ, बिना कस्टमाइज किए ही आप जो है क्या है कि ऐड को यहाँ पे रन कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। लेकिन अच्छे से Website कस्टमाइज रहेगा तो आपको AdSense Apprpval मिलेगा और उसके बाद जो है आपको जो है यहाँ पे Traffic मिलेगा, व्यूज मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा आप अर्निंग कर सकते हो। यानी एक Website को जब तक अच्छे से आप क्रिएट नहीं करोगे, ठीक है, तब तक उस पर ना व्यूज मिलेगा ना तो Traffic मिलेगा। तो Full Course को जो है आप जरूर देखना, Full Course में आपको सभी प्रकार का जानकारी मिलेगा। तो चलिए दोस्त, यहाँ पे बस यही जानकारी आपको देना था। अगर ये जानकारी सही लगा होगा तो इस वीडियो को कर देना है Like, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को कर देना है Subscribe. Subscribe करने से ये फायदा होगा कि आगे इस चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका जानकारी आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में।